आप देख रहे हैं UP Crime News, अपराध के खिलाफ जंग।
जेल में बंद मुख्तार अंसारी को क्यों सता रहा है अपनी जान का खतरा? सीओ सदर ने देर रात जेल की सुरक्षा व्यवस्था का जायजा लिया। यूपी के डॉन माफिया बाहुबली विधायक मुख्तार अंसारी को इन दिनों खुद की जान का खतरा सता रहा है। बाँदा-जेल में बंद बाहुबली माफिया मुख्तार अंसारी दहशत में है और कोर्ट में वर्चुअल पेशी के दौरान बार बार जज से गुहार लगा रहा है और गिड़गिड़ा रहा है कि बाँदा-जेल में कुछ संदिग्ध लोग आते हैं जो कि बिना एंट्री के बिना तलाशी के जेल के अंदर प्रवेश करते हैं और मुख्तार को डर है कि ऐसे लोगों के द्वारा उनकी हत्या जेल के अंदर करा दी जाएगी। वर्चुअल पेशी के बाद कोर्ट में मुख्तार का पक्ष सुनते हुए बाँदा-जेल अधीक्षक और मुख्यालय लखनऊ में भी एक पत्र लिखा, जिसमें जिक्र है कि मुख्तार की सुरक्षा में किसी प्रकार की कोई लापरवाही न बरती जाए। जिसके बाद सीओ सदर ने देर रात बाँदा-जेल पहुंचकर सुरक्षा व्यवस्था का जायजा लिया और ड्यूटी पर सभी कर्मचारी सुरक्षा कर्मी मौजूद है या नहीं। मुख्तार के बाँदा-जेल आने के बाद से बाँदा-जेल को हाईकोर्ट बना दिया गया है और सुरक्षा का कड़ा पहरा लगा दिया गया है, जिसके बाद बाँदा-जेल में अब परिंदा भी नहीं मार सकता। अब मुख्तार अंसारी बार बार गुहार लगा रहे हैं कि बाँदा-जेल में उसकी जान को खतरा है, उसके नाम से पाँच करोड़ की सुपारी भी दी गई है। आपको बता दें, बाँदा-जेल में मुख्तार अंसारी के आने बाद से लगभग पचास कैमरे मुख्तार की सुरक्षा को लेकर 24 घंटे अलर्ट मोड पर रहते हैं और मुख्तार के बैरक के आसपास मौजूद पाँच बंदी रक्षा भी बॉडी बॉल कैमरा से लैस रहते हुए मुख्तार के हर मूवमेंट की रिकॉर्डिंग बॉडी वॉल्व कैमरा में करते हैं। सीसीटीवी कैमरा और बॉडी वॉल कैमरे की सीधी लाइव रिकॉर्डिंग लखनऊ में मुख्यालय भी जाती है। ऐसे में सवाल उठता है कि आखिरकार मुख्तार का फिर से कोई नया ड्रामा तो नहीं है कि यूपी के जेल से भागना चाह रहे हैं। मुख्तार अंसारी पूर्व में भी पंजाब के रूपनगर जेल जाने से पहले माफिया मुख्तार अंसारी बांदा की जेल में भी बंद था और बाँदा-जेल से भी बीमारी का बहाना करके लखनऊ रेफर हुआ था और लखनऊ से रेफर होने के बाद पंजाब में एक रंगदारी मांगने के मामले में पंजाब की रूपनगर जेल में बंद था, जिसके बाद उत्तर प्रदेश में कई मामले मुख्तार के ऊपर दर्ज हुए थे। उसके बाद उत्तर प्रदेश सरकार ने मुख्तार अंसारी को यूपी के बाँदा-जेल में फिर से दूसरी बार शिफ्ट कर दिया है, जिससे मुख्तार के ऊपर जो मुकदमे चल रहे थे उनका और संज्ञान लेकर आगे की विधिक कार्रवाई कर सके। फिलहाल मुख्तार की सुरक्षा को लेकर पुलिस प्रशासन बाँदा-जेल में देर रात सीओ सदर ने सुरक्षा व्यवस्था का जायजा भी लिया और बाँदा-जेल में बंद माफिया मुख्तार अंसारी जेल में खुद को असुरक्षित महसूस कर रहा है। जेल में संदिग्ध लोगों की एंट्री और खुद की हत्या होने की जता रहा है आशंका। दो प्लाटून पीएसी के साथ एक इंस्पेक्टर, दो सब इंस्पेक्टर, दो हेड कांस्टेबल, पाँच सिपाही कर रहे हैं तीन शिफ्ट में ड्यूटी। लगभग 25 जेल के कर्मचारी भी जेल सख्त पहरा देते हैं।
UPCrimeNews के लिए बांदा से विष्णु सिंह की खास रिपोर्ट।
पहुँचे हैं निरीक्षण करने, क्या किस तरीके से?
ये मंडलीय कारागार सुरक्षा पे जो ड्यूटियां हमारे यहाँ लगी हैं, जिसमें हमारे नागरिक पुलिस के और पीएसी की ड्यूटी भी लगातार लगी हुई है। इसको लगातार रूटीन में हम लोग बीच बीच में इनकी सतर्कता जांचने के लिए चेकिंग करते रहते हैं और जिससे कहीं किसी तरह की कोई शिथिलता ड्यूटी में न बरती जाए।
सर, यहाँ पर ड्यूटी में कितने पुलिसकर्मी तैनात रहते हैं, कौन कौन लोग तैनात रहते हैं?
यहाँ एक इंस्पेक्टर, दो सब इंस्पेक्टर, दो हेड कांस्टेबल और पांच सिविल पुलिस के कांस्टेबल एवं दो प्लाटून पीएसी लगी है, जो बारी बारी से शिफ्ट में आठ आठ घंटे ड्यूटी करती है। लगातार हम लोग इस पर निगरानी बनाए हुए हैं और सतर्कता सजगता के साथ ड्यूटी को संपादित कराया जा रहा है।
सर, अभी कुछ सुरक्षा व्यवस्था अतिरिक्त बढ़ाई गई है क्या? जैसे मुख्तार को लेकर के चर्चा है सामने आई है।
वो तभी से लगी हुई है। दो प्लाटून पीएसी मिली थी हम लोगों की इनकी सुरक्षा के लिए और जनपद से निरीक्षक, उप निरीक्षक, हेड कांस्टेबल, कांस्टेबल को लगाकर हम लोगों ने इसको कड़ी सुरक्षा व्यवस्था यहाँ पर की गई है।
सर, जैसे जानकारी मिली कि जेल के अंदर कुछ संदिग्ध लोग भी जाते हैं, तो क्या ऐसा भी होता है कि सबकी मॉनिटरिंग,
नहीं, ऐसी कोई ऐसी कोई बात नहीं है। लगातार इस पर निगरानी रखी जा रही है और बिना एंट्री के किसी को यहाँ एंट्री नहीं दी जा रही।
तलाशी वगैरह क्या किस तरीके से?
पूरी तलाशी ली जा रही है, पूरी सतर्कता बरती जा रही है, कहीं किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं।